तो बच्चों, अब है हमारे पास कुछ और तरह के पैटर्न। तो अब हम इन पैटर्न को ध्यान से देखेंगे और जानेंगे कि इन्हें पूरा करने के लिए हमें किस चीज़ को जानने की आवश्यकता होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा पहला पैटर्न, जिसमें आप देख सकते हैं एक पिंक स्टार है, फिर एक ग्रीन स्क्वायर है, एक ब्लू सर्कल है, फिर फिर से पिंक स्टार है। तो सबसे पहले हम इसका रूल यानी इसका नियम समझने की कोशिश करते हैं। पहले है एक पिंक स्टार, फिर एक ग्रीन स्क्वायर, फिर एक ब्लू सर्कल, फिर एक पिंक स्टार। तो क्या आप बता सकते हैं पिंक स्टार के बाद है ग्रीन स्क्वायर, तो इस पिंक स्टार के बाद क्या होगा? बिल्कुल सही, इस पिंक स्टार के बाद भी होगा एक ग्रीन स्क्वायर। और इसी तरह से पिंक स्टार के बाद है ग्रीन स्क्वायर और ग्रीन स्क्वायर के बाद है ब्लू सर्कल। तो इस पिंक स्टार के बाद है ग्रीन स्क्वायर, तो ग्रीन स्क्वायर के बाद क्या होगा? ध्यान से देखिए, ब्लू सर्कल। Very good. और हमने देखा पिंक स्टार के बाद है ग्रीन स्क्वायर, ग्रीन स्क्वायर के बाद है ब्लू सर्कल, ब्लू सर्कल के बाद है पिंक स्टार। तो इस ब्लू सर्कल के बाद क्या होगा? बिल्कुल सही, इस ब्लू सर्कल के बाद भी होगा एक पिंक स्टार। तो इस तरह से हम अपने पैटर्न को आगे बढ़ा सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं इस पिंक स्टार के बाद क्या आएगा? बिल्कुल सही, इस पिंक स्टार के बाद फिर से यही पैटर्न आएगा, यानी फिर से एक ग्रीन स्क्वायर, फिर उस ग्रीन स्क्वायर के बाद एक ब्लू सर्कल, फिर फिर से पिंक स्टार, फिर ग्रीन स्क्वायर, फिर ब्लू सर्कल, और इसी तरह से हम इस पैटर्न को आगे बढ़ा सकते हैं। अगला है ये पैटर्न, जिसमें आप देख सकते हैं पहले एक ब्लू स्क्वायर, फिर एक और ब्लू स्क्वायर, फिर एक पिंक सर्कल, फिर एक ब्लू स्क्वायर और फिर एक ब्लू स्क्वायर। तो हम देख सकते हैं इसमें खास नियम है, यानी एक रूल है इस पैटर्न में। तो वो क्या रूल है, क्या आप बता सकते हैं? बिल्कुल, हर दो ब्लू स्क्वायर के बाद आएगा एक पिंक सर्कल। तो दो ब्लू स्क्वायर, फिर एक पिंक सर्कल और फिर है दो ब्लू स्क्वायर। तो अब क्या आएगा? बिल्कुल सही, इसके बाद आएगा एक पिंक सर्कल। तो दो स्क्वायर के बाद है पिंक सर्कल, और वैसे ही दो स्क्वायर और आए, फिर से आ गया पिंक सर्कल, और पिंक सर्कल के बाद क्या है? दो ब्लू स्क्वायर्स। तो इसके बाद आएगा पहले एक ब्लू स्क्वायर और फिर दूसरा ब्लू स्क्वायर। तो इसी तरह से हम इस पैटर्न को आगे ले जा सकते हैं। तो क्या आप बता सकते हैं इन दो ब्लू स्क्वायर्स के बाद क्या आएगा?
बिल्कुल सही, एक पिंक सर्कल। और इस पिंक सर्कल के बाद? बिल्कुल सही, दो ब्लू स्क्वायर्स। इसी तरह से इस पैटर्न को आगे बढ़ाया जा सकता है। अभी तक हमने जाना कि कैसे हम एक बने हुए पैटर्न को आगे ले जा सकते हैं, पर ये पैटर्न तो कुछ अधूरा है और हमें अब इसमें नियम ढूंढ के इसे पूरा करना है। हम देख सकते हैं यहाँ पे है पहले दो पर्पल रेक्टेंगल्स, उसके बाद जगह खाली है जहाँ पे हमें बताना है कि क्या आएगा। फिर है ग्रीन स्क्वायर, फिर फिर से एक पर्पल रेक्टेंगल, फिर फिर से एक खाली जगह जिसे हमें भरना है, और फिर एक ग्रीन स्क्वायर और फिर एक ग्रीन स्क्वायर। तो हम देख सकते हैं कि दो पर्पल रेक्टेंगल साथ में आएँगे, उसके बाद यहाँ पे कुछ आएगा, फिर एक ग्रीन स्क्वायर आएगा, फिर एक पर्पल रेक्टेंगल, फिर उसके साथ कुछ है और फिर दो स्क्वायर्स साथ में है। तो दो पर्पल रेक्टेंगल के एक जगह छोड़ने के बाद आता है ग्रीन स्क्वायर, और इधर से हम देख सकते हैं कि दो स्क्वायर के बाद एक जगह छोड़ने से आता है एक पर्पल रेक्टेंगल। तो क्या आप बता सकते हैं इन दोनों खाली जगह में क्या आएगा? तो पैटर्न कुछ इस तरह से है कि पहले है दो पर्पल रेक्टेंगल, उसके बाद कुछ आएगा और फिर एक ग्रीन स्क्वायर है। तो क्या आप बता सकते हैं इधर और इधर देख के कि यहाँ पे क्या आएगा? बिल्कुल सही, यहाँ आएगा एक ग्रीन स्क्वायर, क्योंकि दो ग्रीन स्क्वायर साथ होने चाहिए और अब इधर तो जगह है नहीं, तो वो ग्रीन स्क्वायर इधर आएगा। तो मैंने यहाँ पे एक ग्रीन स्क्वायर और बना दिया, तो दो पर्पल रेक्टेंगल के बाद आएँगे दो ग्रीन स्क्वायर। तो यहाँ से हमें पैटर्न तो पता चल गया। तो अब क्या आप बता सकते हैं यहाँ पे क्या आएगा? दो पर्पल रेक्टेंगल फिर दो ग्रीन स्क्वायर। तो ये रहे दो ग्रीन स्क्वायर और रेक्टेंगल तो एक ही है, तो यहाँ पे आएगा दूसरा पर्पल रेक्टेंगल। तो मैंने यहाँ पे एक और पर्पल रेक्टेंगल बना दिया। तो दो पर्पल रेक्टेंगल, दो ग्रीन स्क्वायर, दो पर्पल रेक्टेंगल, दो ग्रीन स्क्वायर। क्या बता सकते हैं आगे क्या आएगा? बिल्कुल सही, इसके बाद फिर से यही होगा, दो पर्पल रेक्टेंगल फिर दो ग्रीन स्क्वायर। तो ये था इसका रूल। उसी तरह से ये एक आसान सा पैटर्न है जिसे हमें पूरा करना है। सबसे पहले हम देख सकते हैं यहाँ पे है एक पर्पल स्टार, फिर एक ऑरेंज ओवल, फिर एक जगह खाली जिसे हमें भरना है, फिर है एक ऑरेंज ओवल, फिर एक पर्पल स्टार, फिर एक ऑरेंज ओवल, फिर एक जगह खाली है और एक ऑरेंज ओवल। तो हमने देख सकते हैं कि इस स्टार के पहले भी ओवल है और बाद में भी ओवल है, तो मतलब जो स्टार है वो दो ओवल के बीच में है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि दो ओवल के बीच में एक जगह खाली है, तो यहाँ पे क्या आएगा?
एक स्टार। और उसी तरह इन दोनों ओवल के बीच में भी जगह खाली है तो यहाँ पे क्या आएगा? बिल्कुल सही, एक पर्पल स्टार। तो हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से दिखेगा। Purple star, orange oval, purple star, orange oval, purple star, orange oval, purple star, orange oval. इसी तरह से नीचे भेजी हुई वर्कशीट में कुछ पैटर्न्स हैं, लेकिन वो अधूरे हैं। उनमें भी ऐसे ही ब्लैंक्स बने हुए हैं। जितने ब्लैंक्स बने हुए हैं उतने उसके अनुसार बताइए कि उसमें क्या आएगा। तो नीचे भेजे हुए पैटर्न्स को पूरा करें। Thank you.